सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमश्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत बहुत सुवागत करता हूँ टेक्टॉक्स की गुरुफिश एपिसोड में और लेके आया हूँ आपके लिए बहुत ही कमाल की टेक्नियूज तो छिलिए शुरू करते हैं दोस्तों सौरी पहली बात तो जो वीडियो है वो आ रहे थोड़ा सा देर से विकॉज मैं दिन में थोड़ा सा बिजी था जादा ही आज काम में इसके लाँ दोस्तों यहाँ पर जो आज दिन वाला विडियो था कॉलाब अन्बॉक्स थरेपी के साथ में अगर आपने वो देखा नहीं तो जाके देख लिजिए क्योंकि यहाँ पर हमने लगाया है तरका बहुती खास इंडियन थरेपी का और इसके अलावा इंडिया में तो बहुत सारे तरह तरह के मैंने कॉलाब शूट किये थे वो भी आखो देखने को बिल जाएंगे बहुती जली दोनों ही चैनल्स पे वो मैं आपको देदू आने वाले टाइम में तो इसके लिए आप फेस्बुक पे टुटर पे इंस्टाग्राम पे जहां हो सके वहाँ पर आप कर लेजिए फॉलो तक हम जुड़े रहें ऐसे ही और यहाँ पर दोस्तों यूके में जो मतलब एक बहुती कमाल चीज हो रही ह कि यहाँ पर दोस्तों यह माना जा रहा है कि जो इंटरनेट है और यहाँ पर दोस्तों न सिर्फ ऐसा वैसा कोई भी इंटरनेट यहाँ पर दोस्तों दस Mbps का जो broadband internet है वो basically वहाँ पर दोस्तों लोग है रहने वाले उनका एक legal right होना चाहिए मतलब यार क्या कमाल की बात है कि मतलब internet सभी के हाथ में होना चाहिए 10 Mbps वाला broadband अब ऐसा दोस्तों यह अगर चीज अगर ऐसा कोई law इंडिया में निकल के आए तो बहुत ही अच्छी बात है हाला कि दोस्तों हमें अभी internet के लावा और बहुत सारी basic requirements भी पूरी कर रही है लेकिन अगर दोस्तों internet कोई law निकल के आता है तो आप ऐसे में क्या मानते हैं कि इंडिया के लिए internet की minimum speed क्या होनी चाहिए दोस्तों अगला update है वो निकल के आता है यहाँ पर मोट्रोला की दरफ से और यहाँ पर दोस्तों मोट्रोला ने open कर दिया है अपना moto hub हैदरबाद में और इसकला दोस्तों यहाँ पर मोट्रोला बोलते हैं कि हम तो वहीया welcome कर रहे हैं सरकार ने जो लगा दिया है tax imports पे क्योंकि हम जो है वो make in India program के तहित इंडिया में फोन्स बनाते हैं तो यहाँ पर सब basically मजे ले रहे हैं लेकिन एक तरफ Apple है जो अपने फोन्स की price बढ़ा रहा है अब ऐसे दोस्तों आप किन company को support करते हैं जो फोन्स अपने इंडिया में बनाएंगी और इंडिया में बेच के और यहाँ पर शुरुआत करती है अपने अपने इंडय मोटो हब स्टोर की हिदराबाद में दूस्तों अगला अपडेट निकल के आता है वो है इंडिया में Samsung Pay को लेके अगर दोस्तों आप काम में लेते हैं Samsung Pay को तो यहाँ पर आया है एक नया अपडेट जहां पर उसक पाऊं वैसे इंडिया में इनको बिल भी किसी का पेड़ी करना होता है दोस्तों अगला अपडेट वो निकल गया आता है यहाँ पर गार्मिन के वीवो स्पोर्ट अक्टिविटी ट्रैकर को लेके यह दोस्तों फिलाल अभी इंडिया में लॉंच कर दिया गया है जो प्रा इसे वो बहुत ही एक्सपेंसिव होती है अब ऐसे में आप 16,000 रुपे का ये कुछ बैंड खरीदेंगे या फिर आप लेंगे थोड़े पैसे मिला के Samsung की S Watch या फिर दोस्तों आप लेंगे Apple Watch मुझे बताना जरूरी जो कॉमेंट्स में फिलाल मेरे कहल से एंडिया में जो स कोई आपकी कोई फोटो कहीं पर पोस्ट करता है वो चाहे कोई ग्रूप फोटो हो चाहे दोस्तों आपकी अखेले कोई फोटो हो और ऐसे में आपको कोई टैग नहीं करता है तो यहां पर दोस्तों Facebook को बताएगा कि भईया उस user ने आपकी फोटो पोस्ट कर रखी है आप जाके देख सकते हैं कि भईयों जो फोटो है वो क्या है कैसी है आप चाहें तो अपने आपको टैग भी कर सकते हैं या फिर दूसरा इंसान अपनी प्रोफाइल फोटो बना रहा है तो ऐसे में आप जो है वो पकड़ पाएंगे इंपरसेनेशन को तो ये काफी अच्छी चीज़ है जो फेस्बुक लेके आए है दो नए फीचर्स दूसरा अगला अपडेट निकल के आता है वो है यार थोड़ इसी साड न्यूज जहां पर दोस्तों कुछ रिपोर्ट्स ऐसा कहती है यहां पे एक MIUI फोरम के मॉडरेटर ने ये कहा है कि जो Redmi 5 Plus है वो ही Redmi Note 5 है मतलब गंगादरी शक्तिमान है मतलब यारे क्या दोस्तों कमाल हो गया है अभी क्या Redmi Note 5 के अंदर भी हम Snapdragon 625 को यूज करेंगे दिखते हैं कि exactly इंडिया में Redmi Note 5 कब आता है चाइना में Redmi Note 5 कब लाँच होता है और यहां पर क्या यह सेम होता है या नहीं होता है मतलब यह तो बहुत ही confusion सा हो गया है दिखते हैं कि exactly क्या होता है यहां पर Redmi Note 5 को लेके दोस्तों अगले अपडेट निकल के आता है वो है यहां पर Samsung की तरफ से और यहां पर दूस्तों Samsung ने डेवलोप कर दिया है दुनिया के चोटा module जो की है दोस् लगी दुनिया का लगे इंसान तो यहां पर अभी NASA यही टेस्ट करने वाला है कि कुछ ऐसे लॉंग टर्म इफेक्ट तो नहीं होंगे यूमन्स पे आगर क्यों ट्रेवल करके आता है मार्स तक तो यार यह बात तो अच्छी है पहले पता कर लो वरना ऐसा ना हो कि जब गए तब कुछ और जब लॉटे तब कुछ और अगला अपडे टिकल के आता है वो है यहां एं टोकरंसी की माइनिंग और यह आपकी बिना फर्मिशन के आपको बिना मालू दोले काम हो जाता है जो कि दूस्तों यहां पे मालूम चलता है कैस्पर स्कायल अप्स की तरफ से कि भाया यह जो ट्रोजन है यह एंड्रोइड फोन से बहुत जादा गलत गलत काम कर रहे है और इंडेन गवर्मेंट की दरफ से और यहां पर दूस्तों गवर्मेंट ने इडिटिफाई कर लिया है वो बैट्स जिनको हम काम में लेंगे आने वाले 5G टेकलोजी को लेके और यहां पर दूस्तों सर्विसिज हैं वो इंप्लिमेंट होने वाली है 2020 तक तो यह बहुत अच तो 4G भी 2G के बराबर लगता है तो यहां पर दूस्तों समसंग ने इंडिया में लॉंच कर दिया है अपना एक नया गेमिंग मॉनिटर जो की है 49 इंचिस का और यह दोस्तों आता है कर्वड डिजाइन के साथ टेकलोजी है वो है QLED जो मिलते है रिजुशन वो है दूस्त 38, 40 by 1080 pixels का जो एसपेट रिशो है वो है 32 इस्टो 9 का साइज दूस्तों है 49 इंचिस का और यहां पर जो प्राइस है वो है मात्र डेड़ लाख रुपे मतलब अगर आपको गेम खेलने हैं अगर आपको उठाने है दुनिया भर का मज़ा अगर आपको चाहिए दूस्तों पहला दिन और यहां पर भया एक रुपे के अंदर मिल रहे थे Redmi 5A, Redmi Y1, Redmi Mi A1 क्या आपको कोई मिला एक रुपे पर अगर मिला तुम्हें बताना जरूर नीचे कॉमेंट्स में और ऐसे में आपने सेल में कुछ खरिदा के नहीं मुझे जरूर नीचे बता देना वरना वो कचुआ खरगोश क्या है वो दोड़ता है और मिलता बाद में कुछ है नहीं तो अगले अगले अपडेट निकल गयाता है वो है यहां पे Chrome Installer App को लेके और यह दोस्तों फिलाल अवेलेबल थी Microsoft वाले Store में और यह कुछी घंटों में हट गई मतलब यार क्या करे हैं भी लो है वहां पे है कुछ limitations लेकिन Microsoft ने इस app को भी हटा दिया मतलब लोगों को बोला कि भईया तुम अभी इस चंगुले फस चुके हो तुमको हम जाने नहीं देंगे दोस्तों अगले अपडेट निकल गयाता है वो है यहां पे Xiaomi की तरब से Xiaomi ने अड़ कर दिया है Google तेज का payment system अगर आप करते है shopping me.com अफिर me store app से तो यह एक बहुत अच्छी बात है हाला कि मैं भी जब था अभी इंडिया में recently Google for India Day में तो वहां दोस्तों ने बताया कि जो Google तेज है वो बहुत ही तेजी से आगे बढ़ रहा है जहां पे आप bills वगरे पे कर सकते हैं आप instantly nearby transactions वगरे क बहुत है कुछ और यूज तो मतलब इतना confusion बढ़ जाता है कि मतलब कहने को तो डिस्टल है लेकिन उसके बाहत में भी यहां बहुत सारा confusion भी है दोस्तों अगला update निकल के आता है वो है यहां पे Apple की तरफ से और यहां दूस्तों second half जो होगा 2008 का वहां पर दूस्तों Apple जो ह आपको wireless charging का support देखने को भी मिल जाए तो इसका मतलब बात यही हुई कि जो भी होगा अगले साल वाला iPhone अब वो iPhone 11 होगा या iPhone 9 होगा या iPhone 9 होगा या जो भी होगा उसमें हमको देखने को मिलेगा यहां पे नया वाला AirPods का combo लेकिन free में नहीं मिलेगा पैसे आपको extra देने हो दोस्तों बस यही तिसार आज के अपडेट्स मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आप वीडियो को भी तक लाइक शेयर नहीं किया तो लाइक बिर दीजिए शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बलकुली मत भूलेगा क्या मै मैं अपले दोजारा इसी वीडियो लेके आता रहता हूँ फिलाल के लिए इतना है दोस्तों जैहिंद बंदे मात्रम